सो गाइस, जैसा कि आप सभी को पता है, अब तक free fire में 37 कैरेक्टर आ चुके हैं, जिसमें से 35 कैरेक्टर ऑफिशियली रिलीज हो चुके हैं और दो ऐसा कैरेक्टर है जो अभी तक सभी प्लेयर को नहीं मिले है। हालांकि जो Shirou character है, मतलब कोबरा कैरेक्टर है, वो जो बड़े बड़े यूट्यूबर है उनको दिया गया है, या तो जो भी पार्टनर प्रोग्राम में यूट्यूबर है उनको दिया गया है, या फिर जो भी पार्टनर प्रोग्राम में प्लेयर है उनको दिया गया है। सो गाइस, इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं जो नया कैरेक्टर आने वाला है Shirou 17 तारीख को आएगा। मे बी फेडेड व्हील या फिर 100 डायमंड के टॉपअप में वो वाला कैरेक्टर देने वाला है और 500 डायमंड के टॉपअप में वो वाला कैरेक्टर का बंडल देना चाहिए। गाइस, ये कोई मतलब वो कंफर्म नहीं है कि ऐसे ही देगा, क्योंकि ज्यादातर अब तक मैंने जितना भी देखा है ऐसे ही देता है और ये बस एक गैस है, तो इसमें मैं कंफर्म तो नहीं बोल सकता, लेकिन हाँ हालांकि ऐसे ही आएगा मुझे लगता है ऐसा, ठीक है। सो गाइस, अभी इस वाले वीडियो में हम लोग बात करेंगे कौन सा character skill combination सबसे बेस्ट है इंक्लूडिंग Shirou, मतलब कोबरा कैरेक्टर को साथ में लेके कौन सा कैरेक्टर सबसे स्किल कॉम्बिनेशन सबसे बेस्ट होने वाला है। फॉर अगर आप समझ लीजिए रस करके खेलते हो, अगर समझ लीजिए आप शॉटगन लेके रस करके खेलते हो तो भी कौन सा बेस्ट होने वाला है, और समझ लीजिए आप अगर SMG gun like MP5, MP40 या फिर जो भी UMP वगैरह लेके खेलते हो तो भी कौन सा स्किल character skill combination सबसे बेस्ट होने वाला है, उस बारे में हम लोग बात करने वाले हैं इस वीडियो में। तो वीडियो पूरा लास्ट तक जरूर देखना, क्योंकि वीडियो बहुत ज्यादा इंफॉर्मेटिव होने वाला है और वीडियो में क्या क्या मिस्टेक करते से लेके क्या क्या हम लोगों को नहीं करने से और क्या क्या करने से काफी ज्यादा ओपी तरीके से हम लोग अपना जो कैरेक्टर स्किल का जो मतलब कॉम्बिनेशन है उसको मतलब और ज्यादा एडवांस कर सकते हैं, उसके बारे में बताने वाला हूँ। साथ ही साथ कौन से कैरेक्टर जो जो कैरेक्टर्स कॉम्बिनेशन में यहाँ पर बताऊंगा, कौन सा कैरेक्टर कॉम्बिनेशन क्या काम करता है उसके बारे में मैं बताने वाला हूँ। और लास्ट में जाके गाइस एक छोटा सा क्विक करके मैं आप लोगों को बता दूंगा मतलब सबसे बेस्ट डिफेंस कैरेक्टर कौन सा है वो भी मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ। तो चले बिना आपका टाइम वेस्ट के सीधा वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो गाइस, सबसे पहले हम लोग बात करते हैं रस character skill combination के लिए। मतलब अगर आप रस करके गेम प्ले करते हो, समझ लिया आप बंदे को ढूंढ ढूंढ के मारते हो, जो काफी ज्यादा मजा आता है। और गाइस अगर आप ऐसे करके गेम प्ले करते हो तो गाइस उसके लिए सबसे बेस्ट character combination क्या रहता है अगर आपके पास Shirou है तो। सो गाइस, अगर आपके पास क्रोनो है तो काफी ज्यादा ओपी बात है। अगर आपके पास क्रोनो नहीं है तो क्रोनो की जगह आप alok या फिर के कैरेक्टर भी ले सकते हो, लेकिन गाइस मैं प्रेफर करूंगा अगर आपके पास क्रोनो है तो क्रोनो ले लो गाइस, क्योंकि क्रोनो इसलिए ले लो, समझ लीजिए कोई बंदा आपको फायर कर रहा है, अगर आपके पास हेल्प भी नहीं है, क्रोनो आपका डिफेंस में भी काम आएगा। ऊपर से समझ लीजिए अगर आपको बंदे के ऊपर रश भी करना है, जैसे कि आप ये वाला क्लिप पे देख सकते हो, मैंने फटाक करके क्रोनो लगा लिया, उसके बाद बंदे को सीधा मैंने बंदे को मतलब स्प्रे किया, उसके बाद मैंने ग्लूवाल लगा लिया, उसके बाद उसका पूरा स्क्वाड सामने था, फिर भी क्रोनो की वजह से मैं आराम से कवर लेकर उसको मार सकता हूँ। इस क्रोनो के सबसे अच्छा वाला एडवांटेज यही कि गाइस आप आराम से बंदे को टेक डाउन कर सकते हो, आप खुद कवर पे रहते हो और उस बंदे को काफी ओपी तरीके से टेक डाउन कर सकते हो। और गाइस इसी बीच में एक छोटा सा मैं टिप्स एंड ट्रिक्स दे देता हूँ। आप लोग समझ लीजिए कोई बंदा सामने chrono लगा हुआ है तो आपको सिंपल से क्या करना है, वो बंदा अगर क्रोनो लगा के आप भी क्रोनो लगाए हो, उस बंदे ने भी क्रोनो लगा दिया, तो आपको सिंपल से एक ग्लूवाल लगा देना है अगर आपके पास ग्लूवाल है तो। और समझ लीजिए अगर आपके पास ग्लूवाल नहीं है तो आपको मैक्सिमम डैमेज बंदे को करना है। जैसे ही उसका क्रोनो टूट जाएगा वैसे ही आप काफी ज्यादा ईजी तरीके से आप बंदे को मार सकते हो। हालांकि वो बंदा भी आपके ऊपर फायर करेगा तो आपके पास जो ऐसा गन होगा जिसमें सबसे ज्यादा डैमेज देता हो उस गन का आप इस्तेमाल जरूर कीजिएगा, ठीक है। तो गाइस अभी हम लोग बात करते हैं, सबसे पहले आपको क्रोनो पकड़ लेना है। अगर आप हम लोग बात करें एक्टिव स्किल की, सो गाइस अभी हम लोग पकड़ते हैं पैसिव स्किल की। सो गाइस जो नया कैरेक्टर कोबरा कैरेक्टर यानी जो Shirou character है, अभी आप लोग स्क्रीन पर देख सकते हो। इस कैरेक्टर का गाइस सबसे पहले मैं बता देता हूँ एबिलिटी क्या है। समझ लीजिए मैं यहाँ पर हूँ, कोई बंदा अगर मेरे ऊपर अटैक करता है, अगर कोई बंदा मेरे ऊपर अटैक करता है, Shirou एबिलिटी Shirou character की वजह से जिस बंदे ने मेरे ऊपर अटैक किया वो बंदा मुझे 6 सेकंड तक दिखाई देगा। जैसे कि गाइस समझ लीजिए कैसे दिखाई देगा, समझ लीजिए हम लोग कभी किसी बंदे को अगर हम लोग मारते हैं, अगर हम अपने पास मोको कैरेक्टर रहता है तो गाइस उस बंदे का जो लोकेशन है 6 सेकंड तक दिखाई देता है। Shirou भी बिल्कुल सेम टू सेम ही काम करता है। हालांकि मेरे पास अभी तक Shirou नहीं है, लेकिन मैं बहुत ही ईजी तरीके से आप लोगों को एक्सप्लेन करने वाला हूं, तो आप लोगों को बहुत ही आसानी से ये सारी बातें समझ में आ जाएगा। सो गाइस अगर आपके पास Shirou character है, जैसे ही कोई बंदा आपको मारेगा वो बंदे का क्या होगा गाइस, उस बंदे का मतलब जो लोकेशन है आपको 6 सेकंड तक दिखाई देगा, जिसकी वजह से आप क्या कर पाओगे, आप उसको काफी इजी तरीके से अटैक कर पाओगे। अभी गाइस हम लोग बात करते हैं अटैक की। इस कैरेक्टर में एक और नई खूबी दी है जो काफी ज्यादा ओपी लगा मुझे, specially as a passive skill. So guys उसका खूबी ये है गाइस, जैसे कि समझ लीजिए आप बंदे को मारते हो, आपका जो फेस पेनेट्रेशन है, जैसे ही इस कैरेक्टर को आप मैक्स लेवल कर देते हो, फेस पेनेट्रेशन 100% बढ़ जाएगा। गाइस अभी बहुत सारे बंदे लोगों को फेस पेनेट्रेशन के बारे में नहीं पता और बहुत सारे बंदे को पता भी है, लेकिन उनमें से भी कुछ कुछ बंदे को 100% नहीं पता मतलब फेस पेनेट्रेशन का मतलब क्या होता है गाइस, ठीक है। सो गाइस अभी हम लोग बात करते हैं फेस पेनेट्रेशन की बात करें तो हम लोग बात करते हैं हयाटो कैरेक्टर की। सो गाइस बहुत सारे आप सभी लोगों ने देखा ही होगा, जब भी आप हयाटो कैरेक्टर लेते हो, समझ लो आप MP40 या फिर AK कोई भी गन से आप स्प्रे कर रहे हो, अगर आपके पास हयाटो है और अगर आपका जो हेल्थ है अगर 180 से कम है तो गाइस आप देखना आपका जो डैमेज है, समझ लीजिए नॉर्मल MP40 में अगर आपका 10-15 दे रहा था, जैसे आप हयाटो कैरेक्टर लेते हो काफी ज्यादा ओपी डैमेज देता है, मतलब आपका डैमेज हो जाता है करीब 10-15 से हो जाता है 20-25 तक आपका हो जाता है। सो गाइस फेस पेनेट्रेशन का मतलब यही है, समझ लीजिए कोई बंदा अगर भेस पहना हुआ है तो भेस के अंदर आप इस सिंपल से ऐसे समझ सकते हो, उसके भेस में गोली नहीं लगेगा, सीधा उसके भेस के अंदर घुस के जाके उसका सीधा बॉडी में मतलब गोली लगेगा, तो उसका जो डैमेज है काफी ज्यादा हाई रहेगा गाइस, ठीक है। तो गाइस जैसे आप Shirou character पकड़ लेते हो वो क्या करेगा, आपको अपने एनिमी को दिखाएगा। तो गाइस Shirou character का अभी सिंपल से समझ लीजिए, जैसे ही कोई बंदा जैसे ही आपके ऊपर गोली चलेगा सीधा आपको उसका लोकेशन पता चल जाएगा, एज लाइक मुको, जैसा कि मैंने पहले भी बता दिया है। तो जैसे ही आप 6 सेकंड के अंदर उस बंदे के उस बंदे के ऊपर अगर आप गोली चलाते हो तो आपका जो बेस पेनेट्रेशन है काफी ज्यादा हाई रहेगा। समझ लिया, अभी अगर मैं एग्जाम्पल की बात करूं, समझ लिया आप चला रहे हो AWM में नॉर्मल डैमेज गाइस 150 होता है, लेकिन गाइस जैसे ही आपके पास Shirou कैरेक्टर रहेगा, मैं आपको दबा करके बोल सकता हूं, अगर आपके उसके पास लेवल 4 का भी वेस्ट रहेगा, लेकिन उसका वेस्ट अगर पत्थर का नहीं होगा गाइस, तो काफी ज्यादा इजी तरीके से आप एक ही शॉट से बंदे को डाउन कर सकते हो, वो भी गाइस सीधा बॉडी शॉट देके, आपको इवन हेड शॉट देने के भी जरूरत नहीं पड़ेगा। ये काफी ज्यादा ओपी बात है। सो गाइस आप सेकंड स्लॉट जो है Shirou कैरेक्टर ले सकते हो। तो गाइस अभी हम लोग बात करते हैं अगर best character skill combination की, तीसरा स्लॉट हम लोग क्या लेंगे। सो गाइस आपको तीसरा स्लॉट लेना है गाइस, आपको पकड़ लेना है मोको। अभी गाइस बहुत सारे बंदे पूछेंगे मोको क्यों पकड़ लेना है। गाइस मोको एक ऐसा कैरेक्टर है जो गाइस आपको बिल्कुल आराम से दिखाएगा कि आप जैसे ही बंदे को मार ले तो आपको भी दिखाएगा, ऊपर से आपके दोस्त को भी दिखाएगा। और स्पेशली जैसा कि अभी आप लोग यहाँ पर देख सकते हो, अगर कोई बंदा समझ लीजिए जैसा कि मैं बहुत ज्यादा MF2 भी चलाता हूँ, अगर MF2 भी चलाता हूँ तो मोको काफी ज्यादा हेल्पफुल रहता है और आप सभी को ये बात पता भी है। तो गाइस आपको क्या करना है, मोको इसलिए पकड़ लेना है, सभी समझ लीजिए आप शॉर्ट रेंज में भी रश करके खेल रहे हो तो जैसे आप एक गोली बंदे को चला देते हो या फिर समझ लीजिए आप कस्टम भी खेलते हो तो गाइस जैसे एक गोली चला देते हो बंदे का हर एक मूवमेंट आपको पता चल जाएगा। और अगर आपका बंदे का मूवमेंट आप लोगों को पता चल जाता है तो काफी ज्यादा ईजी होता है, आप उसको घूम के काफी ज्यादा ईजी तरीके से आप बंदे को डाउन कर सकते हो। सो गाइस अभी बात करते हैं नंबर 4 मतलब कैरेक्टर स्किल की, जो मतलब नंबर 4 कौन सा स्किल आप लोग ऐड कर सकते हो। सो गाइस इस बारे में मैं आप लोगों के लिए ऑप्शन रखूंगा। सो गाइस सबसे पहला ऑप्शन है आप लोग केली रख सकते हो, सबसे दूसरा ऑप्शन है आप लोग क्या रख सकते हो, जोसेफ रख सकते हो, और क्योंकि गाइस स्पीड बहुत ज्यादा जरूरी होता है, भले आप शॉर्ट रेंज या फिर लॉन्ग रेंज में खेलो। अभी गाइस कुछ कुछ बातें ऐसा होता है, समझ लीजिए अगर आपके पास क्रोनो कैरेक्टर है तो आपका स्पीड जो है काफी ज्यादा हाई रहेगा, तो आपको क्या करना है, आप अगर केली या फिर जोसेफ आप नहीं भी रखते हो तो भी कोई दिक्कत नहीं, आप क्या रख सकते हो, आप कोई दूसरा एबिलिटी रख सकते हो। लाइक समझ लीजिए अगर आप शॉटगन ही ज्यादातर चलाते हो तो आपको क्या करना है, आप जो कैरोलिन कैरेक्टर है वो आप ले सकते हो। समझ लीजिए आप MP40 ज्यादा चलाते हो तो MP40 के लिए आप काफी ज्यादा ओपी कैरेक्टर है, जैसे कि निकिता हो गया या फिर जो भी MP40 reload जैसे कि समझ लीजिए ऋतिक रोशन हो गया, वो सब आप काफी ओपी तरीके से ले सकते हो और ये काफी ज्यादा ओपी character skill combination होगा। ठीक है गाइस, तो गाइस अभी मैं फिर से एक बार बता रहा हूँ, आपको सबसे पहले क्रोनो लेना है, उसके बाद Shirou लेना है, उसके बाद आपको क्या करना है, आपको लेना है मोको, और उसी के साथ आप ले सकते हो केली या फिर जोसेफ। अगर आप मेरी बात मानोगे, अगर मेरी प्रेफरेबल पूछोगे तो गाइस मैं कैरोलिन ही पकड़ूंगा, क्योंकि कैरोलिन जो है गाइस 6% एक्स्ट्रा स्पीड दे देगा, जिसकी वजह से काफी ज्यादा इजी तरीके से आप रश कर सकते हो बंदे के ऊपर। हालांकि आप कैरोलिन भी पकड़ सकते हो, क्योंकि कैरोलिन जब आप पकड़ते हो और स्पेशली अगर आप नए नए शॉटगन यूजर हो तो कैरोलिन की बहुत ज्यादा जरूरत होता है, क्योंकि कैरोलिन से आपका जो मूवमेंट स्पीड है विथ शॉटगन, जैसे आप शॉटगन हेल्प कर मतलब अपने हाथों में लेते हो तो गाइस काफी ज्यादा स्मूथ होता है आपका मूवमेंट, तो आप काफी इजी तरीके से बंदे को टेक डाउन कर सकते हो। सो गाइस अभी हम लोग बात करते हैं, ये तो हो गया गाइस रश करके खेलने वाला कैरेक्टर की बात। अभी गाइस हम लोग बात करते हैं डिफेंस करके। तो गाइस अपने में से बहुत सारे बंदे ऐसे भी है जो गाइस काफी ज्यादा डिफेंस करके खेलते हैं, मतलब उनको रैंक पुश करना होता है। तो गाइस डिफेंस के लिए आप काफी ज्यादा ओपी तरीका का character skill combination होगा। आपको क्या पकड़ना है, अगर आप डिफेंस खेल रहे हो आप क्रोनो भी पकड़ सकते हो या फिर के वाला कैरेक्टर भी पकड़ सकते हो। तो गाइस के कैरेक्टर इसलिए पकड़ सकते हो क्योंकि गाइस के कैरेक्टर 250 HP तक देता है और जैसे कि आप सभी को पता है तो काफी ज्यादा ओपी है। और गाइस के अगर जैसे ही समझ लिया अगर आप डिफेंस करके खेल रहे हो तो आप Shirou का इस्तेमाल नहीं भी करो तो भी चलेगा। तो गाइस आप उसमें क्या कर सकते हो, डिफेंस कैरेक्टर के लिए जो जो कैरेक्टर ज्यादातर गाइस आपको एचपी देता हो और समझ लीजिए ज्यादा आपको हेल्थ देता हो वो सा कैरेक्टर आप पकड़ सकते हो, जो भी आपको पसंद है। अगर आप मेरी मानोगे तो गाइस मैं एक ही कैरेक्टर स्किल स्लॉट आपको देना चाहूंगा। सबसे पहला आप के पकड़ो, alok पकड़ो या फिर क्या बोलते हैं क्रोनो पकड़ो, जो भी पकड़ो। मैं तो बोलूंगा आप के पकड़ो अगर आप डिफेंस करके खेल रहे हो, या फिर अगर आप क्रोनो की बात करो तो क्रोनो भी काफी ज्यादा ओपी होता है डिफेंस के लिए, तो आप क्रोनो का भी इस्तेमाल कर सकते हो। उसी के साथ आप क्या पकड़ो गाइस, आप केली या फिर जोसेफ को। और गाइस इस बारे में मैं बोलूंगा जोसेफ को जरूर पकड़िए, क्योंकि जोसेफ जो है समझ लीजिए डिफेंस करके खेल रहे हो तो गाइस आप जोन से भी भागोगे तो जोसेफ क्या करता है, जैसे ही जोन आपको डैमेज देगा जोसेफ और ज्यादा तेज करके आपको भगाएगा, तो ये काफी ज्यादा ओपी बात होगा। और उसी के साथ गाइस आप लोग मोको पकड़ सकते हो, क्योंकि समझ ले कोई बंदा आपके ऊपर गोली चला रहा है और कोई बंदा अगर आप किसी बंदे के ऊपर गोली चला रहे हो तो काफी ज्यादा आप इजी तरीके से बंदे को देख सकते हो, उसका मूवमेंट समझ लो वो राइट से गया, आप लेफ्ट से भी भाग के आ सकते हो, या फिर आप थोड़ा सा तो उधर पे अटैक करके बंदे को मार सकते हो। उसी के साथ अगर आप चाहो तो Shirou पकड़ सकते हो। गाइस अभी आप लोग पूछोगे, और थोड़ी देर पहले आप लोगों ने बताया, आपने बताया कि Shirou नहीं चाहिए और अभी बता रहा हूँ आपको कि हमको बता रहा हूँ कि Shirou चाहिए। तो गाइस Shirou इसलिए पकड़ सकते हो कि जैसे आप लोग कोई बंदा आपको अटैक करते तो आपको उसका लोकेशन पता चलेगा और आप दूसरी तरफ से आप आराम से भाग के या फिर निकल सकते हो काफी ओपी तरीके से। ठीक है गाइस, होपफुली आप सभी को वीडियो अच्छा लगा होगा। अच्छा लगता है प्लीज एक लाइक कर देना, नए हो तो चैनल पे सब्सक्राइब करना एंड नोटिफिकेशन बेल को ऑल पे प्लीज सेट कर देना, क्योंकि नोटिफिकेशन का बहुत ज्यादा दिक्कत है, मुझे नहीं पता यूट्यूब ये ग्लिच कब ठीक करेगा और मुझे नहीं लगता कभी ठीक करेगा, स्पेशली ऑन my channel. और गाइस अगर आपके मन में कोई भी डाउट है, अगर आपको लगता है मैंने ये जो जो बात बोला कुछ भी गलत है, आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। अगर आपका क्या कमेंट जेन्युइन होगा तो मैं रिप्लाई 110% करता हूँ। और thank you so much for watching. आज के लिए इतना ही था। Tata bye bye, love you all millions. Okay दोस्तों, अब मैं चलता हूँ।